रोल है ऐलो दोस्तों यह जो आप वीडियो देखे रहे हैं है ईक निचूड वीडि़यो है निचूड वीडियो का मतलब क्या हो वह आपको समझादेता है गोटा है एक बात बता है हम यहां पर एक business को क्या करते हैं दोस्तों focus करते हैं स्री राम ट्रांसपोर्ट है क्या यह ट्रांसपोर्ट का business है क्या आपको लगता है कि ट्रांसपोर्ट का business चलेगा इस महामारी में नहीं चलेगा लेकिन दोस्तों जिनके भी portfolio में होगा 15% 16% 15% 14% इतना बड़ा नुकसान ह होता होगा दोस्तों जितने भी छोटे investor हैं उनको बहुत बड़ा जटका लगता होगा इसी के लिए इसी चीज का solution निकानले के लिए मैंने दोस्तों यह वीडियो बनाया है क्योंकि दोस्तों हमें पता ही नहीं चलता था कौन सा स्टॉक गिरने वाला है और कौन सा स्टॉक क्या है इमेज के ऊपर क्योंकि एक ऐसा चीज है दोस्तों जो लोगों के माइंड में छप जाता है और फिर वह नहीं मीटता है ठीक है तो सबसे पहले कौन सा सियर नहीं खरीदना चाहिए इस महामारी में जिससे आपको नुकसान नहीं होगा हम वैसे ऐसे ऐसे दोस्तों से अब सेक्टर में द्यान देने वाले है यह अब सेक्टर में जाएंगा तो आटोमेटिक पर्था चलेगा कि यह क्यों सेक्टर सब कुछ GEORGE कर दिया गया सब कुछ बंद कर दिया गया तो आपको लगता है जब पूरा एइर पोट ही बंध है तो तो किसी का भी बिजनस चलेगा नहीं चलेगा तो अब हमें क्या करना है दोस्तों ईरलाइन के बिजनस में नहीं खरीदना चाहे जो भी हो जाए कल को अगर आपको 10% 20% या 30% का भी अगर आपको आपर सर्कीट दिखता है तो लालच में आके नहीं जाना है क्योंकि निफ्टी उपर जा रहा है इस वज़े से ये सेक्टर से आपको पूरा दूर रहना और हाँ एक और चीज़ अगर आपने खरीदा है साधान हो जाए निकलने का कोशिस कीज़े ठीक है अब दूसरा स्टॉक आ जाता है भाई जिनोंने लोगों को पैसा तो बिस्वास तो बहुत जाता था बिलीव सिस्टेमिक ऐसा चीज़ होता है जो आपको बहुत अच्छा मतलब कि सक्सेस्फुल इंसान बना सकता अब ये जो इससे कर दिया गया क्या के बिस्नेस में को ऐसा प्रापलंम था कोई प्रॉडट था कुछ भी नहीं था क्य मैंद्स्ट के वज़े पूल आप तौरिज FEH वो आपको आपको सेक्टर बोलता हूं रिटेव आपको समझे आए ठीक है इसलिए दोस्तों मेने सारा सेक्टर मैं volागर आपने टूरिजम शेक्टर में खरीधारी किया है तो आपको साधान हो जाना यह निकलना एटीक है आप आ जाते हैं दोस्तों retail sector पे retail sector पे आप देख सकतो बीक बजार मॉल जितने भी बड़е-बड़े हैं दोस्तों stock क्या आपको लग रहा है वह stock चल रहा है नहीं चल रहा है नीड का मतलब होता है खाना और पीना खाना और पीना वह सी जिससे इंसान सरवाइब कर सकता है तो रिटेल सेक्टर में आप दो ही चीज भी रहा है एक तो खाने के लिए खाना चाहे वह सुखा हो चाहे वह रुखा हो और पीने के लिए पानी और कुछ भी नहीं ठीक है तो इसलिए रिटेल सेक्टर में भी आपको नहीं चलेगा भाई तो यहां से आप थोड़ा सावधान हो जाओ निकलने का कोजिस किजिए अब हम याँ देखते हैं दोस्तों यहां पर ट्रांसपोर्ट ठीक है दोस्तों यहां पर देख लिए क्या है ट्रांसपोर्ट सेक्टर क्या चांऑर रहे है यह होता है दोस्तों ट्रांस्पॉर्ट का देखेंगा आप नीचे लिए ऊपर सेक्टर पूरा सेक्टर को ही ऊठा के लाया यह पर इसलिए नि चोता सा च्छोटा सा ऐग्जामपल आपको बहुत अच्छा लगेगा अभी मैंने दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि यहां देख लिए स्रीराम ट्रांसपोर्ट ठीक है मैंने इसको फोकस भी क्या थोर बताया था किसमें देख लिए 15 या 16 परसेंट का गिरावट है अब लोगों को पता ही नहीं चल रहा है इसका बिजनस जब सरचमार सकते हो इंटरनेट में पी डवल इ आर होता ठीक है तो दोस्तों आप देख लो इसका कोई पीर ही नहीं चल पा रहा कोई भी तो यह कैसे चलेगा और यहां पर देख लो धड़ाक से इनको 16 परसेंट का नुक्साना तो यह हेवी नुक्सान है इसलिए हमें क्या करन यह सेंक्टर से आपको दूर रहना है किAtt ठीक है उसके बाद करने दोस्तों इंटर्टेंटमेंट सीनेमा स्क्टर ठीक है यह बहूं यह बहूत बढ़ा और अच्छा चलता है थो बहूत अच्छा चलता यहां पर देख सकते हो सारे क्यों पाश्वाल फुल रहते थे लोग देखिए सिनिमा देखने के लिए हम लोग कितना पैसे उड़ा देते तो लोग उनसे भी इनको बहुत जादा प्रॉफिस होता था लेकिन आज के डिट में क्या है दोस्तो सारे इंडस्ट्री बैट चुके हैं किसी को भी कुई काम नहीं हो रहा तो ऐसे सेक्टर में भी आपक नहीं खरीदना ठीक है और आगर आपने खरीदा है तो साओधान हो जाए ठीक है और उसके बाद देख लेते हैं दोस्तो ओईल गैस ठीक है ओल एंडस्कर आपको पता है दोस्तों विल आन गैस के कितना प्राइस गिर रहा दोस्तों आपका अच्छा तेल में भी इसका impact मतलब की धीरे धीरे डाउन नहीं हो जाता है या दोस्तों कोई मान लिजिए उसमें सुधार नहीं आना स्टार्ट होता है तब तक आपको नई खरीदना यह request है कि जो मैं आपको सेक्टर दिखा रहा हूँ अगर वो सेक्टर में आपने stock खरीदा तो निकल जाओ अगर हाँ से कुछ ऐसे भी stock है जो निकल जाते हैं और कुछ लोगों को problem होता ठीक है तो आपने आपके portfolio में जो भी stock है आप जाके चिक की जेकर निट में कि आपका जो stock है वो किस सेक्टर से है क्या वो oil and gas से है अब बोलेंगा भाई oil and gas सबको तो खाना बनाने के लिए चाहिए food cooking के लिए दोस्तों चाहिए गया चाहिए गाश चाहिए ओ ail जेकिन problem यह घर में खाना बनाने से ही काम नहीं चलता है दोस्तों लोग बाहर खाना पसंद करते हैं लोग बाहर खाना पसंद करते हैं अब देख एक चोटा से business मोडल आपने कहीं पर देखा होगा दोस्तों प बड़े आप सोचिए यह पानीपूरी बेचने वाले कितने लोग होंगे पूरे इंडिया में चलिए ठीक है इसको भी हम इंग्लूड नहीं करेंगे जितने भी होटल थे सब बंद कर दिये गया इसलिए ऑईल एंड गैस सेक्टर में आपको क्या करना है थोड़ा था बच के राना ठीक है तो यह था और एक लास्ट है दोस्तो एक माइनिंग सेक्टर है माइनिंग सेक्टर अभी देखिए जब जनता कर्फ्यू हो गया है तो किसी को भी बाहर जाना मना है तो मुझे नहीं लगता कि माइनिंग सेक्टर चलेगा माइनिंग सेक्टर मेरे हिसाब से नहीं चलेगा दोस्तों क्यूंकि मेरे हिसाब से मुझे लगता कि जनता देना सोचना कौन सा सेक्टर चल सकता है कौन सा सेक्टर नहीं चल सकता है अगर चल सकता है तो क्यूं चल सकता है बहुत लंबी रहती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर किजेगा और दोस्तों अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किय आप पूरा वीडियो देख लिए आपने जब पूरा वीडियो देखा तो क्या आपको लगा कि जो आप यह सब देख रहे हो यह आपको clear दिखाई दे रहा है कुछ भी यह अगर आपको clear दिखाई दे रहे हैं चोटे चोटे जो words हैं अगर आपको यह clear नहीं दिखाई दे रह तो मैं क्या share करूँ देखो सब लोग अपने अपने field में export होते हैं अगर मैं doctor को बोलूँ भाई engineer का काम कर लो तो नहीं हो पाएगा तो यहां जो share market के बारे में मैं बता सकता हूँ लेकिन दोस्तों वीडियो के बारे में अगर आप help कर सकते हो तो मेरे तरफ से हाँ जोड के आपकी विंती है धन्यवाद ठीक है मिलते आने वाले next वीडियो में